बिहार की चुनावी मैदान में आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहली बार आए और एक ही दिन में तीन रैलिया कर विपक्षी दलो पर 2020 स्टाइल में हमला बोल दिया प्रधानमंत्री ने हर बड़े मुद्दे को बिहार की जनता के सामने रखा और एंडिये को जीत दिलाने की अपील की आपको दिखाते हैं प्रधानमंत्री मोदी की बड़ी बातें जिसने बिहार के चुनावी माहौल को बहुत ही दिलचस्प बना दिया बारत के स्वाभिमान बाबिहार भारत के संसकार बाविहार आजादी के जैगोस बाविहार संपुर्ण क्रांती के संखनात बाविहार आत्मां दिर्भर भारत के परचंबा बिहार देश के सुरक्षा हो या देश के विकास बिहार के लोगन सबसे आगे रहलन बिहार के सपूत गलवान गाटी में तिरंगा के खातीर शहीद हो गईले लेकिन बारत माता के माथा ना जुके देले पुलवा मा हमले में भी बिहार के जवान शहीद भईले हम उनके चरान में सीज चुकावतानी सद्धन्जली देवतानी आप मुझे बताईए जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटने का इंतजार देश बर्सों से कर रहा था या नहीं ये फैसला हमने लिया एंडिय की सरकार ने लिया लेकिन आज ये लोग इस फैसले को पलटने की बास कर रहे हैं कि सक्ता में आए तो आर्टिकल 370 फिर लागू कर देंगे और और इनका दूस्सा हस देखिये इतना कहने के बाद भी ये लोग बिहार के लोगों से वोट मागने की हिम्मत दिखा रहे हैं जो बिहार अपने बेटे बेटियों को सीमा पर देश की रखवाली के लिए भेचता है क्या ये उसकी भावना का अपमान नहीं है मैं जवानों और किसानों की भुमी बिहार से इन लोगों को एक बात एकदम पस्थ कहना चाहता हूं ये लोग जिसकी चाहें मदद ले लें देश अपने पैसलों से पीछे नहीं हटेगा भारत माता की बिहार के स्वाभिमानी और महंती भाई बहन आप सभे के परनाम अन्यदाता महंत कस किसान भाई लोग के इदान के कटोरा कहल जाए गरवशाली धर्ति के हम नमन करतानी माम मुंडेश्वरी तारा चंडी माता के इपावन भुमी पर रोवा सब के अभिनंदन करतानी सबसे पहले तो मैं बिहार के लोगों को बधाई देना चाहता हूँ बधाई इस बात के लिए कि बिहार के लोग इतनी बड़ी आफदा का डटकर मुकाबला कर रहे हैं कोरोना महमारी से बचने के लिए तेजी से जो फैसले लिए गए हैं जिस तरह बिहार के लोगों ने काम किया नितीज जी के नेत्रुत्म में एंडिय सरकार ने काम किया उसके नतीजे आज दिख रहे हैं दुनिया के बड़े बड़े अमीर देशों की अहालत किसी से भी छिपी नहीं है अगर बिहार में तेजी से काम न हुआ होता तो ये महमारी न जाने कितिने साथियों की हमारे परिवार जनों की जान ले लेती कितना बड़ा हाहा कार मचता इसकी कोई कलपना भी नहीं कर सकता लेकिन आज बिहार कोरोना का मुकाबला करते हुए सारी सावधानियों के साथ लोग तंत्र का परव मना रहा है एक और बड़ा प्रयास किया जा रहा है मात्रु भासा में सिख्षा को ले कर अभी हमारे डॉक्टर जैस्वाल जी जब मैं आया बड़े विस्तार से इसका वर्ण कर रहे थे और ये काम जब मैं कह रहा हूँ मैं कहता हूँ मन बुद्धि कर्म से मैं स्वर्गिय आदर्निया करपुरी ठाकोर साहाब को आदर पुर्वक सद्धान्जली भी देता हूँ आज वो जहां भी होंगे हमारी सकल्पना से वो हम पर आशिरवाद बरताते होंगे भाईयो बहनो देश की सिख्षा विवस्ता में तो बिहार का गवरवशाली इतिहास रहा है राष्ट्रिय सिख्षा निती से प्रेणा लेते हुए अब कोशिस होगी मेडिकल एंजिनियरिंग समेत सभी तक्निकी कोर्सिस को भी मात्रू भाषा में पढ़ाने की शुरुवात की जाएगी देश जहां संकट का समाधान करते हुए आगे बढ़ रहा है ये लोग देश के हर संकल्प के सामने रोडा बन कर खड़े है देश ने किसानों को बिचोलियों और दलालों से मुक्ति दिलाने का फैंसला लिया तो ये बिचोलियों और दलालों के पक्षमे खुल कर मैदान में है मंडी और MSP का तो बहाना है असल में दलालों और बिचोलियों को बचाना है झाल झाल